सो दोस्तों अभी अभी फ़ोन आया है डीलरशिप से, कुछ लोग आ रहे हैं घर पे बात करने के लिए। हालांकि मैंने मना करा था कि मुझे कोई बात नहीं करनी है, बट स्टिल कह रहे हैं कि दो मिनट दो, दो मिनट दो। सो एड्रेस उनको पता ही है, सब डॉक्यूमेंट्स में होता है, तो वो लोग आ रहे हैं बात करने के लिए। Let's see क्या सीन है। नमस्कार दोस्तों, आप में से काफ़ी लोग ये जानना चाह रहे थे कि अब मेरे पिछली वीडियो पे जो मैंने बताया था इंसिडेंट मेरे साथ हुआ था गाज़ियाबाद में, जो पवन हुंडई है उस डीलरशिप ने जो मेरी क्रेटा के साथ किया था, तो उसके रिगार्डिंग जो मैंने कंप्लेंट वगैरह सब कुछ कर रखी है वो पूरा मैटर, तो उसमें क्या update है। तो उसमें update ये है कि जो मैंने complaint डाली थी Hyundai India की मेल पे, उस पर अभी तक लाइक कि मैंने 24 सितंबर को मैंने ये complaint डाली थी और अभी तक उस पर कोई भी update नहीं आई है उनकी तरफ से, कोई भी मेरे पास रिवर्ट मेल नहीं आया। और डीलरशिप से हाँ, पवन हुंडई से मेरे पास कई बार कॉल आए हैं, काफ़ी कॉल कर रहे हैं वो लोग, और अब तो बहुत ही ज़्यादा इंसिस्ट कर रहे हैं बार बार मिलने के लिए उसके लिए, तो बट मुझे अब उनसे कोई भी लाइक कनेक्शन ही नहीं रखना है, सो कोई फ़ायदा नहीं है उनसे बात करके, तो मैं कोई बात कोई भी बात नहीं कर रहा हूँ उनसे। बट अभी क्या हुआ है कि अभी अभी मैं थोड़ी देर पहले बैठ के काम कर रहा था अपना ऑफिस का, तो मेरे पास कॉल आया, बार बार कॉल आया, तो मैंने फिर पिक किया। कहने लगे कि हम लोग अभी आ रहे हैं मिलने के लिए आपसे, आपके घर पे आ रहे हैं, एड्रेस उनके पास है ही। तो अभी दो लोग आए मेरे से मिलने के लिए और काफ़ी देर बात करी। मैंने उनसे पहले ही हाथ जोड़ के बोल दिया था कि आप आओ, आपका welcome है, सारी चीज़। बस कंपनी के एज अ रिप्रेजेंटेटिव अगर आप आओगे तो देखो मेरा दूर से ही नमस्कार है। हाँ, एज अ भाई बंधु में आप आना चाहो तो कोई दिक्कत नहीं, आओ, आपका स्वागत है, अपना चाय पिलाई बैठा के वो सब चीज़ें। और लेकिन उनका फिर देखो वो भी जॉब कर रहे हैं, उनका एक वो था कि कोशिश कर रहे थे अपनी तरफ से एफर्ट मारे उन्होंने पूरे, बट देखो मेरा सिंपल सा स्टैंड है कि मैं डीलरशिप से कोई भी बात नहीं करूँगा, ना ही मुझे करनी है। मुझे डीलरशिप से बात करनी भी क्या है। उनको तो वही था कि वही मुझे बता रहे थे कि सर अगर आप नहीं करोगे तो उसकी जो सेल्स एग्जीक्यूटिव है उसकी जॉब चली जाएगी और देखो उसकी जॉब पे ख़तरा है, ये है वो है। मैंने कहा ठीक है यार, अब अगर उसकी जॉब जाती है, हालांकि इसमें सेल्स एग्जीक्यूटिव की अगर जॉब जाती है, मैंने उनको बोल दिया कि भाई उसकी जॉब मैं लगवा दूँगा, इतने कॉन्टैक्ट हैं थोड़े बहुत मेरे कि मैं उसकी जॉब लगवा दूंगा। तो मैंने उनको ये बोल दिया कि उसको बोल दो निश्चिंत रहे, उसकी जॉब नहीं जाएगी, और जाएगी तो मैं लगवा दूंगा उसकी जॉब।
तो उस चीज़ के लिए मैंने उनको साफ मना कर दिया कि अब मैं कंप्लेंट वापस नहीं लूँगा। और उनसे मुझे लाइक वो एक पेपर लेके आए थे साइन करवाने के लिए कि मैं डीलरशिप से सेटिस्फाइड हूँ। <laughs> मतलब सीरियसली वो पेपर लेके आए थे कि आप कोई बात नहीं, आप वीडियो डला रहने दो, लेकिन आप ये लिख दो कि मैं डीलरशिप से सेटिस्फाइड हूँ। मतलब सीरियसली यहाँ पे कुछ लिखा हुआ है कि मैं उनको पेपर पे लिख के दूंगा कि हाँ मैं डीलरशिप से सेटिस्फाइड हूँ। सो भाई मैंने उनसे हाथ जोड़ के मना कर दिया कि मैं ऐसा कुछ भी नहीं लिखने वाला हूँ और आप मुझे माफ़ करो और आपसे मेरा कुछ भी लेना देना नहीं है। और अब मैं जो भी है मेरी, तो अब मैं हुंडई को मैंने ये एक फ़ीडबैक दिया है अपना, इनफैक्ट ये कंप्लेंट भी नहीं है, फीडबैक ही है कि भाई ऐसा ऐसा मेरे साथ इंसिडेंट हुआ है। बट अब प्रॉब्लम ये है कि उनकी जो सेकंड इंसिडेंट जो किया था उसके बाद थोड़ा सा मुझे डाउट है कि भाई उन्होंने गाड़ी पे बम्पर पे रीपेंट क्यों किया था, क्या इशू ऐसा आया था। बम्पर तो हालांकि चेंज हो गया, बट अब वो थोड़ा सा डाउट है कभी कोई पार्ट वार्ट तो चेंज नहीं किया उन्होंने, उसके चक्कर में स्क्रैच आया वो क्या है, तो ये एक ना हमेशा के लिए डाउट रह गया है, पता नहीं। Let's see अब हुंडई से फ़ोन आएगा कभी या कोई भी कम्युनिकेशन होता है तो उसका देखा जाएगा। बाकी Hyundai India से भी एक मुझे बहुत बड़ी शिकायत है कि 24 सितंबर को मैंने कंप्लेंट करी है, 24 सितंबर से आज हो गई है ग्यारह अक्टूबर, तो लाइक 16 दिन, मोर देन हाफ मंथ हो चुका है, लेकिन हुंडई से मुझे कोई भी रिवर्ट बैक नहीं आया उस मेल के ऊपर। सो मैंने फिर रात Hyundai Global को की मेल आईडी निकाल के वहाँ की Hyundai Global पे मैंने वो एस्केलेट करी है कंप्लेंट अपनी, जो फीडबैक था, और let's see अब उनका क्या रिप्लाई आता है। So I am waiting for that only. तो ये वीडियो बनाने का पर्पस ये था कि आप लोग अवेयर हो सकें और किसी और के साथ वो चीटिंग ना हो। शायद अगर वो लोग नेक्स्ट टाइम पे थोड़ा सा अच्छा मेरे साथ ट्रीट करते, अच्छा सा बिहेव करते, और यार वो कवर कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं होती, मतलब जो आदमी बीस लाख की गाड़ी ले सकता है तो वो क्या मतलब दो हज़ार का भी नहीं आता यार, पंद्रह सौ रुपये के दो हज़ार पंद्रह सौ का आता है कवर, क्या वो इतने का कवर नहीं ले सकता क्या? मतलब सीरियसली। <laughs> तो वो कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं होती, एक ट्रस्ट वाली बात होती है, मतलब एक ऑब्लाइज करने वाली बात होती है सामने वाले को। लेकिन जब बात ना ईगो पे लग जाती है ना, तब फिर वो, वो फिर फिर वो फिर वहाँ पे कोई पैसा या कोई चीज़ ऐसी गिफ्ट वगैरह कोई मैटर नहीं करता। सो बस यही हुई है प्रॉब्लम कि वो जो उसने काम किया था उस बंदे ने वहाँ पे, जो डीलरशिप पे था, जो मुझे हैंडल कर रहा था वहाँ पे, पवन नाम का, तो उसने जिस तरीके से मुझे बेवकूफ़ बनाने की सोची एज ए कस्टमर के, हाँ भाई कस्टमर का बना देते हैं, मतलब सही बना दिया उसने बस अपने स्टाइल में। सो वो मुझे फिर बहुत ज़्यादा हिट कर गया बेसिक एक्चुअली, तो वहाँ दिक्कत हो गई। तो अब मैं फिर समझ गया, मैंने कहा यार ये ना इनका नेचर है, ये ऐसा नहीं है कि उनसे पहली बार में भी जो बम्पर वगैरह हुआ तो वो बाय मिस्टेक हुआ था, वो उनका मतलब नेचर है। तो मेरे साथ हुआ और लोगों के साथ भी हो सकता है, आप लोगों के साथ ना हो। यार गाड़ी ना, काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं कि कवर नहीं ले सकता था, इतनी गाड़ी ले ली, ये वो ले ली, मतलब बम्पर पे तो लग, कुछ कुछ के कमेंट ये भी आए हैं कि बम्पर वम्पर तो लगते रहते हैं। मतलब सीरियसली भाई, ऐसा कौन आदमी है, मतलब आप में से एक भी आदमी ये बता देना कि जो अपनी मेहनत की कमाई से नई गाड़ी लेने जाए। मैं चलो एक कीमत तो कोई मैटर ही नहीं करती कि किसी के लिए दो करोड़ की गाड़ी भी कोई मैटर नहीं करती, किसी के लिए दो लाख की गाड़ी बहुत मैटर करती है। तो भाई जो अपनी मेहनत की कमाई से पहली गाड़ी लेने जाता है ना, पहली या दूसरी या जो भी नई गाड़ी लेने जा रहा है, तो भाई उसको नई ही चाहिए। पैसे नए के दे रहे हैं तो नई ही गाड़ी चाहिए। ये नहीं कि वो बम्पर पेंट करके दे दिया और ये पेंट करके। काफ़ी लोग कमेंट आए थे कि जी कुछ लोग हैं, काफ़ी नहीं कुछ एक लोग थे कि जी गाड़ी चलती है तो लग भी जाती है, मतलब उनको समझ भी नहीं आ रहा कि वो कह क्या रहे हैं, मतलब कुछ भी। <laughs> तो दोस्तों ये update है अभी तक की कि मैंने complaint वापस नहीं ली है, डीलरशिप से फॉलोअप कंटिन्यू है। सो वो मैं अब नहीं चल चाहता because वो मुझे अब इरिटेट कर रहा है, वो मुझे अब बॉदर कर रहा है। अभी घर तक भी वो लोग आए हैं, अभी दो लोग आगे गए हैं, काफ़ी देर उन्होंने भी उनके साथ भी माथा पच्ची करनी पड़ी। तो this is the pain. So ये एक चल रहा है। दूसरा Hyundai की तरफ से कोई कॉल बैक अभी आया नहीं है और मैंने कस-, ये complaint आगे ग्लोबल Hyundai को एस्केलेट कर दी है। और ट्विटर मैं यूज़ नहीं करता हूँ तो ट्विटर पे मैं इसको एस्केलेट नहीं कर पाया हूँ। अगर आप लोग यूज़ करते हो तो आप लोग कर सकते हो। That will be very helpful for me and for the people future buying customers also, उनके लिए भी हेल्प हो जाएगी। So that if Hyundai can put this matter and uh, take some necessary action against the dealership, so that uh, in fact not only this dealership, for the all dealership, so that uh, कुछ जो फ्रॉडबाजी चल रही है डीलरशिप की वो बंद हो सके और कस्टमर्स का बेनिफिट कस्टमर्स को ही मिलेगा, यानी कि हम लोगों को ही मिलेगा। बट ऑब्वियस सी बात है, बट अब तो ये लगने लगा है इस इंसिडेंस के बाद कि मैं अपनी गाड़ी, मतलब उस डीलरशिप को तो भूल जाओ, किसी और डीलरशिप पे भी छोड़ते हुए मैं सोचूंगा कि भाई मतलब अब डर सा लगता है कि यार क्या हो सकता है, कुछ भी नहीं जानते। मतलब जो आदमी नई गाड़ी पे पेंट कर सकते हैं वो सर्विस के लिए जा रही है तो मतलब कुछ भी कर सकते हैं। So that is a whole different thing. चलो तो ये थी दोस्तों अब तक की सारी update. आप लोगों के जो भी आप लोगों ने मुझे प्यार दिया और सपोर्ट दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। और अपने जो आपके लव्ड वंस हैं या फ्रेंड्स हैं जो कि फ्यूचर में प्लान कर रहे हैं या लेने वाले हैं गाड़ी, उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करना मेरा, सो that वो थोड़ा सा अवेयर हो सकें कि भाई ऐसी चीज़ भी उनके साथ हो सकती है। Because एक बार गाड़ी आपने अगर शोरूम से निकाल ली ना, डिलीवरी ले ली, उसके बाद भूल जाओगे कोई आपकी कुछ सुनेगा। मेरे पास अगर ये वीडियो नहीं होती ना उस टाइम बना, मैं नहीं बना रहा होता, मुझे वीडियो बनाने का मेरा नहीं होता, तो मुझे कोई नहीं पूछता। कोई भी आ, मैं गारंटी से कह रहा हूँ कि डीलरशिप पे कोई भी मेरा बम्पर चेंज तक चेंज नहीं होता उस टाइम पे। वो तो केवल इसकी मेहरबानी है कि मैं वीडियो बना रहा था तो मेरे पास वो ना सारे वीडियो पे रिकॉर्ड थे, अदरवाइज़ कोई नहीं सुनने वाला भाई आज के टाइम में। सो, अपना ध्यान रखिए, बहुत बहुत ध्यान रखिए, और जैसा भी होगा मैं update बताता रहूँगा आप लोगों का। Thank you.